Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में हम करने वाले हैं IC thirty eight health insurance part three के अगेन ट्वेंटी क्वेश्चंस जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आपने बहुत ध्यान से करना है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। For fresh content subscribe this channel. तो पहला क्वेश्चन है, as per consumer protection act 1986 who can not be classified as a consumer. आपको बताना है कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के हिसाब से किसे हम कंज्यूमर की कैटेगरी में नहीं मानते हैं। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होना चाहिए कि एक कंज्यूमर क्या होता है। कंज्यूमर होता है एक उपभोक्ता, मीन्स जब कोई हम सामान खरीदते हैं और उसे अगर हम कंज्यूम कर लेते हैं, यूज़ कर लेते हैं, तब हम कहलाएंगे कंज्यूमर। पर अगर हम वही सामान खरीदते हैं और उसे आगे सेल कर देते हैं तब हम कंज्यूमर नहीं होंगे, तब हम होंगे कस्टमर। तो ये आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। तो देखिए, कंज्यूमर होगा ऐसा व्यक्ति who buys goods for resale purpose, means ऐसा व्यक्ति जो कि सामान खरीदता है और उसे यूज़ नहीं करता है, वो उसे क्या करता है, रीसेल करने के लिए रखता है। तो ऐसे व्यक्ति को हम कंज्यूमर नहीं मानते हैं। चलिए अब है नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है, in insurance context risk retention indicates a situation where dash. अब ये क्वेश्चन कह रहा है इंश्योरेंस की भाषा में रिस्क रिटेंशन कौन सी सिचुएशन को कहा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, रिस्क रिटेंशन का मतलब है खतरे की रोकथाम। तो रिस्क रिटेंशन एक ऐसी सिचुएशन को कहा जाता है where one decides to bear the risk and its effects, यानी कि कोई व्यक्ति है जो कहता है कि मैं खतरे को भी बियर कर सकता हूँ और जो उसके इफ़ेक्ट्स होंगे उसको भी मैं बियर कर सकता हूँ। तो ऐसी कंडीशन को रिस्क रिटेंशन कहा जाता है। Next question is, what is the main function of insurance. आपको बताना है कि इंश्योरेंस यानी कि बीमे का मेन फंक्शन क्या होता है, फ़ायदा क्या होता है। तो देखिए, इसका जो फ़ायदा है वो है insurance pays when there is a loss of assets, अर्थात अगर असेट्स की, संपत्ति की हानि हो जाती है उस समय इंश्योरेंस जो है पेमेंट प्रोवाइड करती है, मीन्स जो भी नुकसान होगा उसकी भरपाई करेगी इंश्योरेंस। चलिए अब है next question, in India dash insurance is mandatory. आपको बताना है कि भारत में वो कौन सी इंश्योरेंस है जो मैंडेटरी है यानी कि ज़रूरी है। तो देखिए उसका आंसर है मोटर थर्ड पार्टी लायबिलिटी। ये ऐसी इंश्योरेंस है जो कि भारत में ज़रूरी है, मैंडेटरी है, ये हमें करवानी ही पड़ती है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, what is the most appropriate option for a customer to lodge an insurance policy related complaint. आपको बताना है कि अगर किसी कस्टमर को इंश्योरेंस पॉलिसी रिलेटेड कोई शिकायत है तो वो उस शिकायत को कहाँ पर जाकर लॉन्च करवाए, कहाँ जाकर उस शिकायत को दर्ज करवाए, सबसे बेटर ऑप्शन उसके पास क्या होती है। तो देखिए इसका सिंपल सा आंसर है इंश्योरेंस ऑम्बड्समैन, मीन्स जिसे हम हिंदी में कहते हैं बीमा लोकपाल। अगर हमें इंश्योरेंस पॉलिसी से रिलेटेड कोई भी शिकायत है तो हम जाकर, अ, बीमा लोकपाल में अपनी शिकायत वो दर्ज करवा सकते हैं। अब अगले क्वेश्चन में पूछा गया है, is there any fee और charges that need to be paid for lodging complaint with the ombudsman. अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि अगर हमें ऑम्बड्समैन में कंप्लेंट करवानी है दर्ज, तो उसके लिए कोई फ़ी या फिर कोई चार्ज देना पड़ेगा। तो देखिए इसका आंसर है नो। अगर हमें ऑम्बड्समैन में कंप्लेंट करनी है तो वहाँ कंप्लेंट करने के लिए हमें कोई भी फ़ी या फिर चार्ज नहीं देना पड़ता है। चलिए अब है अगला क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है insurance agent represents the dash. एक इंश्योरेंस एजेंट किसे रिप्रेजेंट करता है? तो देखिए जो इंश्योरेंस एजेंट है वो रिप्रेजेंट करता है किसे? अपनी इंश्योरेंस कंपनी को। तो इसका आंसर आएगा इंश्योरेंस कंपनी। अब इस क्वेश्चन में कहा गया है dash relates to inaccurate statements which are made without any fraudulent intention. आपको बताना है कि उस स्टेटमेंट को क्या कहा जाएगा जो है तो गलत, पर उसे, अ, बताया गया है या जिसने भी उसे बताया है, गलत स्टेटमेंट बताई गई है, उसके पीछे जो मोटिव है वो फ्रॉड करने वाला नहीं है। तो ऐसी गलत स्टेटमेंट को क्या कहा जाता है? तो देखिए अगर स्टेटमेंट गलत है पर फ्रॉड वाला इंटेंशन उसके पीछे नहीं है तो ऐसी गलत स्टेटमेंट को कहते हैं मिस रिप्रेजेंटेशन। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है dash involves pressure applied through criminal means. आपको बताना है कि अगर कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति पर प्रेशर अप्लाई करवा रहा है, मीन्स उसको डरा धमका रहा है क्रिमिनल, अ, मीन्स के द्वारा, तो ऐसी कंडीशन को क्या कहा जाता है? तो देखिए ऐसी कंडीशन को कहा जाता है कोरेशन। तो आपको ये याद रखना है कि अगर कोई भी व्यक्ति अपना काम करवाने के लिए दूसरे व्यक्ति को डराता है, धमकाता है, तो इसे इंग्लिश में कोरेशन कहा जाता है।
Next question is name the goods which can not be termed as an asset. तो आपको ऐसे गुड्स या ऐसे सामान या ऐसी चीज़ों के बारे में बताना है जिसे कि हम संपत्ति नहीं मान सकते हैं या कोई भी व्यक्ति उसे अपनी संपत्ति नहीं मान सकता है। तो देखिए इसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल हैं एयर और सनलाइट, मीन्स हवा और जो सूर्य की रोशनी है उसे हम या कोई भी व्यक्ति अपनी संपत्ति में नहीं मान सकता है। चलिए अब है अगला question. If certain terms and conditions of the policy need to be modified at the time of issuance, it is done by setting out the amendments through dash. अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर हमें पॉलिसी में कुछ टर्म्स या कंडीशंस हैं जिनको कि मॉडिफाई करने की आवश्यकता है, तो वो जो मॉडिफिकेशन है वो हम अमेंडमेंट के थ्रू कर सकते हैं और हमें उस प्रोसेस का नाम बताना है जिसके द्वारा हम अपनी पॉलिसी में जो भी चेंजेस करवाना चाहते हैं वो करवा सकते हैं। तो देखिए उस प्रोसेस का नाम होता है एंडोर्समेंट। आपको ये याद रखना है, एंडोर्समेंट के द्वारा हम पॉलिसी में वो चेंजेस करवा सकते हैं जो कि हमें इंश्योरेंस कंपनी अलाउ करती है। चलिए अब है नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में ये एक फिलिंग द ब्लैंक्स है, आपको बताना है इसके बारे में। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है health insurance deals with the dash whereas life insurance deals with the dash. अब यहाँ पे आपको दो, अ, फिल दिए गए हैं, ब्लैंक्स दिए गए हैं जिनको कि आपको भरना है। तो देखिए आपको याद रखना है कि जो हेल्थ इंश्योरेंस है ये डील करती है मॉर्बिडिटी से, means number of diseases, means रोगों की संख्या से, जबकि जो लाइफ इंश्योरेंस है ये डील करती है मॉर्टेलिटी से, और मॉर्टेलिटी को हम, अ, हिंदी में कहते हैं मृत्यु दर। मीन्स लाइफ इंश्योरेंस डील करेगी मॉर्टेलिटी से और जो हेल्थ इंश्योरेंस है ये डील करेगी मॉर्बिडिटी से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है what is the full form of PPN with regard to hospitals in health insurance. आपको बताना है कि हेल्थ इंश्योरेंस में जो एक शब्द आता है पीपीएन, उसका क्या फुल फॉर्म है। तो देखिए पीपीएन की फुल फॉर्म होती है प्रेफर्ड प्रोवाइडर नेटवर्क। ये बेसिकली उन हॉस्पिटल्स की लिस्ट होती है जो कि हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी से टाई अप में रहते हैं, जहां पर जाकर जो कस्टमर है जिसने हेल्थ इंश्योरेंस ली है वो अपना इलाज करवा सकता है। अब है next question, What is the factor which doesn't affect the morbidity of an individual? आपको बताना है कि उस फैक्टर को क्या कहेंगे जो कि किसी भी व्यक्ति में रोगों को अफेक्ट नहीं करता है। मीन्स अगर किसी व्यक्ति को कोई बीमारी है तो कौन सी ऐसी बात है जो कि जिस बात से उसकी होने वाली बीमारी पर कोई भी अफेक्ट नहीं पड़ता है। तो देखिए इसका जो आंसर है वो है स्पाउस जॉब। मीन्स हमारा जो जीवन साथी है वो कहाँ पर जॉब कर रहा है, नौकरी कर रहा है, तो उससे उस व्यक्ति की बीमारियों का कोई भी लेना देना नहीं है। चलिए अब है next question, who is the primary stakeholder in insurance claim process. आपको बताना है कि इंश्योरेंस में जो एक क्लेम प्रोसेस होता है उसमें सबसे जो मेन भागीदार है, प्राइमरी स्टेक होल्डर का मतलब है जो सबसे प्राइम भागीदार होगा वो कौन होगा। तो देखिए जो सबसे मेन भागीदार है या प्राइमरी स्टेक होल्डर है वो होता है कस्टमर। अब अगले क्वेश्चन में पूछा गया है typical health insurance policy may exclude from cover routine expenses related to. अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो टिपिकल हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज़ रहती हैं वो कवर में से कौन-कौन सी चीज़ों को निकाल देती हैं। मीन्स कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं या चीज़ें हैं या ट्रीटमेंट्स हैं जिनको कि वो कवर नहीं करती हैं, कौन सी टिपिकल हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज़। तो देखिए ऐसी चीज़ें जो कि लाइफ को मीन्स डेंजर वाली नहीं है, जैसे कि मान लीजिए प्लास्टिक सर्जरी हो गई या फिर डेंटल ट्रीटमेंट है या फिर एस्थेटिक ट्रीटमेंट है। एस्थेटिक ट्रीटमेंट मतलब ब्यूटी ट्रीटमेंट्स वगैरह, ये सारी चीज़ें जो हैं ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि टिपिकल हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में नहीं आती हैं, मीन्स उसके कवर में नहीं इनको कंसीडर किया जाता है क्योंकि ये लाइफ थ्रेटनिंग नहीं है। तो ये सारी चीज़ें टिपिकल हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में इंक्लूड नहीं होंगी, उसमें एक्सक्लूड कर दी जाएंगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है exclusion in the health insurance policy means. आपको बताना है कि ये जो हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में एक्सक्लूजन है इसका मतलब क्या होता है। देखिए एक्सक्लूजन का मतलब होता है कि वो बीमारियां जिनको कि कवर नहीं मिल रहा है या ऐसे ट्रीटमेंट्स जिनको कि कवर नहीं मिलता है उसे कहा जाता है एक्सक्लूजन। तो इसका आंसर है डिजीजेज स्पेसिफिकली not covered, ऐसी बीमारियां जो कि कवर में नहीं आ रही हैं। चलिए अब है next question, if a person doesn't prefer any claim in an health insurance then what will happen. देखिए अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर कोई व्यक्ति हेल्थ इंश्योरेंस में क्लेम नहीं लेता है, मीन्स उसे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई तो उसने क्लेम नहीं लिया, तो उस केस में क्या होगा। तो इसका आंसर है no claim bonus is allowed for the claim free years. मतलब जिन सालों में उसने क्लेम नहीं लिया है, जो क्लेम फ्री ईयर्स हैं, उसमें उसे नो क्लेम बोनस दे दिया जाता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन है डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन मीन्स। आपको बताना है कि ये जो डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन होता है इसका मतलब क्या होता है। तो देखिए इसका आंसर है treatment taken at home as the patient couldn't be moved to hospital. Means कि जो पेशेंट है वो हॉस्पिटल नहीं आ सकता, तो जो उसका इलाज है वो घर पर ही किया जाएगा। तो ऐसे हॉस्पिटलाइजेशन को डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन कहा जाता है। अब है अगला क्वेश्चन जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। For admission of domiciliary hospitalisation claim the minimum period of medical treatment should be. अब देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर हमें डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन क्लेम करवाना है तो जो मेडिकल ट्रीटमेंट है वो कितने समय का मिनिमम होना चाहिए। तो देखिए इसका आंसर है three days. Means medical treatment minimum three days का अगर हो तब हम डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन का जो क्लेम है वो ले सकते हैं या उसको करवा सकते हैं। तो अब आपने ये सभी क्वेश्चंस ध्यान से करने हैं। Thank you and best of luck.